हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Upchar Nuskhe में। दोस्तों, हम Upchar Nuskhe चैनल में रोजाना एक नया और ज्ञानवर्धक वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप Upchar Nuskhe चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आप आसानी से रोजाना एक नया और ज्ञानवर्धक वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आप हर रोज कुछ ना कुछ सपना देखते होंगे। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे यदि आपको सपने में बच्चे दिखाई देते हैं तो इसका अर्थ क्या होता है। आइए जानते हैं सपने में छोटे बच्चों को देखना कैसा होता है। सपने हम रोज देखते हैं और इनमें हमें जो भी दिखता है वो हमसे जुड़ा होता है। क्या कभी आपके मन में सवाल आया है क्या होता है जब सपने में छोटे बच्चे दिखें? चलिए इस सवाल का जवाब हम आपको देते हैं। ज्योतिष के अनुसार सपने में छोटे बच्चे आने के कई कारण हैं। यदि छोटे बच्चे का सपना बार बार आ रहा है तो समझ लीजिए कि आप भाग्यशाली हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं छोटे बच्चों को खेलते हुए देखना। यदि कोई व्यक्ति सपने में छोटे बच्चों को खेलते हुए देखता है तो इसका मतलब यह है कि आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी और संतान की भी प्राप्ति का योग बन सकता है। इसके बाद जानते हैं सपने में छोटा बच्चा देखना। यदि किसी व्यक्ति को सपने में छोटा बच्चा दिखाई देता है तो इसका अर्थ यह है कि आपके रुके काम पूरे होने वाले हैं। सपने में छोटे बच्चे का आना इच्छाओं की पूर्ति की तरफ भी संकेत करता है। आइए अब जानते हैं सपने में बच्चे को हंसते हुए देखना कैसा होता है। कहा जाता है कि सपने में बच्चे को हंसते हुए देखने का मतलब व्यक्ति के जीवन में खुशियों का आगमन होने वाला है। इसके बाद जानते हैं यदि किसी व्यक्ति को सपने में बच्चा चलता हुआ दिखाई दे तो इसका अर्थ क्या होता है। यदि कोई व्यक्ति सपने में बच्चे को चलते हुए देखता है तो इसका अर्थ यह है कि आपको रुके हुए धन की प्राप्ति हो सकती है। इसके बाद जानते हैं यदि किसी व्यक्ति को सपने में लड़की दिखाई देती है तो इसका अर्थ क्या होता है। सपने में लड़की को देखना भी शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि सपने में कन्या को घर आते देखने का मतलब यह है कि माँ लक्ष्मी का आगमन आपके घर में हो सकता है। आइए अब जानते हैं यदि सपने में आप किसी बच्चे को गोद में पकड़ते हैं तो इसका अर्थ क्या होता है। सपने में किसी बच्चे को गोद में पकड़ना भी शुभ माना जाता है। यह सपना शुभ फलदायक होता है। आपको भविष्य में कहीं से धन लाभ हो सकता है। इसके बाद जानते हैं सपने में बच्चे को दूध पिलाना कैसा होता है। यदि कोई व्यक्ति सपने में बच्चे को दूध पिलाता है तो ऐसा सपना देखने से आपके दोस्त आपको बढ़ावा और समर्थन दे सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति सपने में बच्चे को रोते हुए देखता है तो आइए जानते हैं इसका अर्थ क्या होता है। सपने में यदि आप रोता बच्चा देखते हैं तो इसका अर्थ यह है कि आपके जीवन में कोई निराशा आ सकती है या किसी बीमारी के होने का संकेत भी हो सकता है।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।